आप इन्हें एक बार बनाकर खाओगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं biscuit हमारे, क्योंकि आप देख सकते हैं कितने बढ़िया biscuit हैं ये। देखिए कितना ज़्यादा खस्ता है, ना मैंने इसमें baking powder यूज़ किया और ना ही baking सोडा, फिर भी ये इतने ज़्यादा खस्ता biscuit हैं। तो आज हम जो cookies बनाने वाले हैं वो cookies की एक ख़ास बात है, उसमें ना मैं baking powder यूज़ करूँगा और ना ही baking सोडा और ना ही biscuit अमोनिया, फिर भी वो biscuit बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और खस्ता बनेंगे और खाने में इतने ज़्यादा टेस्टी होंगे कि मैं आपको क्या ही बताऊँ, क्योंकि वो biscuit में आपको नमकीन वाला भी साथ में टेस्ट मिलेगा और साथ में मीठा वाला भी टेस्ट मिलेगा, यानी कि दोनों का कॉम्बो है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो hello and welcome to my YouTube channel Rajeshbakery cafe. तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं आज के हमारे biscuit. तो हमें अपने biscuit बनाने के लिए सबसे पहले हमें चीनी लेना होगा। चीनी आपको लेना है 50 ग्राम और उसके बाद इसी चीनी में आपको डाल देना है 50 ग्राम घी या फिर देसी घी या डालडा या फिर मेल्टेड बटर। और उसके बाद आपको इसी चीनी में डाल देना है, ये मैं डालडे से बना रहा हूँ, आप जो है बटर से भी बना सकते हो, अनसॉल्टेड बटर से भी बना सकते हो और देसी घी से भी बना सकते हो, बट देसी घी से आपको ज़्यादा फटाई नहीं करनी है, मैं आपको आगे बता दूंगा। तो इसको हम सबसे पहले जो है चम्मच से ही अच्छी तरीके से जो है इसे मेल्ट कर लेंगे। उसके बाद हम इसे इलेक्ट्रिक बीटर से बीट करेंगे। तो मैंने जो है अपने घी और चीनी को मेल्ट कर लिया और आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको जो है घी और चीनी को अच्छे से जो है मिक्स कर लेना है इस तरीके से। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा जो है पानी डालकर इसे हम इलेक्ट्रिक बीटर से बीट करेंगे। तो ये पानी वैसे मैंने 60 ग्राम लिया है, ये सारा का सारा पानी हमें इसमें डालना है, बट हम पहले 10 ग्राम पानी डालेंगे अंदाजे से और इसे हम बीट करेंगे। तो 10 ग्राम पानी डालने के बाद आपको इलेक्ट्रिक बीटर से इसे नहीं बीट करना है, क्योंकि इलेक्ट्रिक बीटर से तुरंत ये जो है मिक्स नहीं होता है। आपको जो है चम्मच से इस तरीके से आपको मिक्स कर लेना है पानी को, उसके बाद इलेक्ट्रिक बीटर से बीट करना है, क्योंकि जब पहले हम चम्मच से जो है मिक्स कर लेंगे तो हमारा जो क्रीम है या मतलब चीनी और घी जो हमारा है वो थोड़ा और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा, फिर अच्छे से बीट हो जाएगा ये। पहले अगर हम बीट करेंगे तो भी थोड़ा सा हार्ड होता है तो अच्छे से बीट होगा नहीं। तो इस तरीके से आपको जो है मिक्स कर लेना है ताकि जो आपका पानी है वो अच्छे से जो है आपके बैटर में मिक्स हो जाए। तो अभी जो हमारा बैटर है वो सॉफ्ट हो चुका है, तो अब हम इसे बीट करेंगे और ये अच्छे से बीट हो जाएगा। ये देख सकते हैं अब ये बीट होना स्टार्ट हो गया है। तो इसे लगभग आपको दो मिनट तक बीट करना है। दो मिनट बीट करने के बाद हम इसमें जो है बाकी के इंग्रेडिएंट्स डालेंगे और पानी भी। तो हमने अपने बैटर को लगभग दो मिनट तक बीट कर लिया है। दो मिनट बीट करने के बाद आपको जो है अपना सारा का सारा जो बैटर है उसे हमें बीच में कर लेना है इस तरीके से। उसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी जो हमने लिया था साठ ग्राम, वो सारा का सारा पानी हमें इसमें डाल देना है। लेकिन वो सारा का सारा पानी आपको एक साथ में नहीं डालना है। थोड़ा जैसे पानी डाला दस ग्राम, उसके बाद उसे बीट करके मिक्स कर लिया, उसके बाद फिर आपको डालना है। इस तरीके से आपको जो है सारा का सारा पानी इसमें मिक्स कर देना है।
तो आपको जो है आधा पानी बचा लेना है मतलब 15 से 20 ग्राम आपको पानी बचा लेना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दस ग्राम milk powder और दस ग्राम custurd powder. मेरे पास custurd powder दस ग्राम नहीं था तो मैं इसमें पाँच ग्राम ही डाल रहा हूँ। आप जो है दस ग्राम custurd powder डाल लीजिएगा, ये आपको इसी में डाल देना है। और उसके बाद आपको इसी में डाल देना है वन बाई टू टी स्पून नमक और वन बाई फोर्थ टी स्पून नमक और डाल देना है आपको। डाला तो उसके बाद हम इसे बीट करेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे 20 ग्राम रिफाइंड oil. और अभी आप देख सकते हैं ये जो है क्रीमी फॉर्म में आना स्टार्ट हो गया, तो आपको इसे अच्छे से बीट करना है। तो ये देखिए आप, हमारा बैटर जो है कितना बढ़िया जो है क्रीमी फॉर्म में आ चुका है। तो इसी तरीके से आपको अच्छे से जो है बीट कर लेना है, चाहे आपको चार मिनट लगे या पाँच मिनट लगे, आपको अच्छे से बीट करना है ताकि आपका जो बैटर है वो एकदम क्रीमी फॉर्म में आ जाए। तो अब हम इसमें डालेंगे जो है maida और आटा। तो maida आपको इसमें डाल देना है सौ ग्राम और आटा इसमें डालना है बीस ग्राम। और फिर हम इसे बीट करते हुए मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो हल्का सा आपको रुक जाना है और उसके बाद आपको जो आपका सूखा जो है maida या आटा जो साइड में लग जाता है उसे इस तरीके से बीच में कर देना है इसे। उसके बाद आपको फिर से इसे लगभग 10 सेकंड तक बीट कर लेना है। तो हमने अपना बैटर जो है बीट करके मिक्स करके रेडी कर लिया है और ये बैटर थोड़ा सा मुलायम ही होगा, क्योंकि अगर ये बैटर मुलायम नहीं रहेगा तो biscuit कटेंगे नहीं अच्छे। तो अब हम जो है अपने बैटर को जो है हम पॉलीथीन में डाल देते हैं। ओ सॉरी, पॉलीथीन नहीं, आपको पाइपिंग बैग में डालना है। इस तरीके का आपके पास जो है नोज़ल होना चाहिए और उस नोज़ल को जो है आप पाइपिंग बैग में इस तरीके से फिट कर लीजिएगा। मैंने जो इसमें टेप लगा दी है ताकि हमारा निप्पल जो है, नोज़ल जो है बाहर निकले ना। तो मैं इसमें ग्लास में लगाकर अपना सारा का सारा बैटर इसमें भर लूँगा। तो मैंने अपने पाइपिंग बैग में जो है सारा का सारा डो जो है भर लिया है। तो अब हम, और मैंने जो है अपनी ट्रे भी जो है रेडी कर ली है। तो अब हम अपने cookies काटेंगे। तो वो cookies आपको कैसे काटने मैं आपको पास से दिखाता हूँ, आप ध्यान से देखना। इसे आपको ऊपर से इस तरीके से प्रेस करना है, प्रेस करते जाना है और जब आपका पीस जो है हो जाए उसके बाद आपको इस तरीके से जो है प्रेस कर देना है नीचे को। और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया जो है डिज़ाइन बन चुका है हमारे biscuit का। तो इसी तरीके से आपको जो है सारे biscuit कट कर लेना है। पहले इस तरीके से दबाते जाना है, उसके बाद इस तरीके से प्रेस कर देना है नीचे को और इस तरीके से आपको आराम से जो है निप्पल को बाहर निकाल लेना है।
जैसे आपको एक बात और मैं बता देता हूँ, अगर आप इसे नीचे दबाकर और ऊपर नहीं उठाना चाहते हो तो आपको इसे ऊपर से ही इस तरीके से उठा लेना है और बीच में आपको जो है सेब यानी कि डिज़ाइन कैसे देना है वो मैं आपको एंड में बताऊंगा। इस तरीके से आपको ऊपर से ही उठा लेना है, नीचे को नहीं दबाना है। मैं आपको आगे बता दूंगा कि आपको जो है इसके ऊपर डिज़ाइन कैसे देना है बीच में। तो मैंने अपने सारे के सारे cookies कट कर लिए हैं। तो अब आपको मैं बताता हूँ कि आपको करना क्या है। आपको जो है इसी नोज़ल में जो है हल्का सा maida लगा लेना है। उसके बाद हम इसे अंदर जो है इस तरीके से दबा देंगे और इसके अंदर छेद अच्छा बन जाएगा। तो जितनी बार आपको दबाना है उतनी बार हल्का सा maida लगा लेना है और ज़्यादा maida नहीं लगाना है ताकि जब हमारा biscuit पके तो maida उसमें लगा दिखे। हल्का हल्का आपको maida लगाना है और इस तरीके से दबा देना है। तो अभी देख सकते हैं कितने बढ़िया जो है हमारे biscuit कट चुके हैं सारे के सारे और इसके ऊपर जो है नोज़ल का सेव भी बन चुका है। तो अब हम इसके ऊपर डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन या फिर आप जीरा भी डाल सकते हो। तो आप देख सकते हैं कितने बढ़िया जो है, तो आप देख सकते हैं कितने बढ़िया जो है हमने biscuit अपने कट कर लिए हैं। तो अब हम इसके ऊपर थोड़े से अजवाइन या फिर जीरा डालेंगे क्योंकि हमारे biscuit नमकीन हैं। तो मैं जो है इस पर यहाँ पर थोड़े से अजवाइन डाल देता हूँ, इस तरीके से ऊपर से डाल देना है। तो मैंने अपने ओवन को पहले ही 180 degree पर प्रीहीट होने के लिए रख दिया था और हमारा ओवन प्रीहीट हो भी चुका है। तो अब हम अपने cookies को डाल देते हैं फटाफट बेक होने के लिए। तो अपने cookies को आपको 180 degree पर ही बेक करना है और मैं इसमें जो है 25 मिनट लगा दूंगा। तो अगर ये ज़्यादा टाइम लेता है तो भी मैं आपको बता दूंगा और अगर कम टाइम लेता है तो भी बता दूंगा। तो अब मैं अपने biscuit को जो है बेक हो जाने देता हूँ अच्छे से। तो हमारे cookies बेक हो चुके हैं। तो अब मैं अपने cookies को बाहर निकाल लेता हूं और हमारे cookies को बेक होने में टाइम लग गया है 22 मिनट। तो हमारे cookies अच्छे से बेक हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितने शानदार जो हमारे cookies बने हैं और मैं आपको इन्हें तोड़ कर दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं कितने ज़्यादा सॉफ्ट और खस्ता biscuit हैं। तो आप इन्हें बनाकर ट्राई कर सकते हैं घर पर, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। आप इन्हें एक बार बनाकर खाओगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं biscuit हमारे, क्योंकि आप देख सकते हैं कितने बढ़िया biscuit हैं ये। देखिए कितना ज़्यादा खस्ता है, ना मैंने इसमें baking powder यूज़ किया और ना ही baking सोडा, फिर भी ये इतने ज़्यादा खस्ता biscuit. तो हमारे biscuit को आप घर पर बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जब आप इसे ट्राई करेंगे तो अगर आपको हमारी recipe अच्छी लगती है तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना और एक प्यारा सा कमेंट करना और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। धन्यवाद।